कल की जो हम लोगों ने क्लास की थी उसमें बेसिकली अलग-अलग प्रकार के जो एमिशंस होते हैं उन पे हम लोगों ने बातचीत कर ली थी। खैर अब हम उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं ताकि तुम्हें आइडिया रहे कि अगर इस टॉपिक से क्वेश्चंस अगर पूछे जाते हैं, जो कि पूछे ऑलरेडी गए हैं जे डबल ई वगैरह में, तो किस कैटेगरी के रहते हैं। ठीक है, तो जैसा कि मैंने तुम्हें लास्ट क्लास में ही बताया था कि आप लोगों के पास जो टॉपिक होता है एमिशन का, उसमें positron emission, beta emission, alpha emission, these are very common type of emission, right? But if you are talking about alpha and beta emission simultaneously, then there might be some cases or situation where you can find alpha and beta emission taking or occurring out simultaneously, जहाँ पे अल्फा पार्टिकल भी एमिट हो रहा हो और आप लोगों का बीटा पार्टिकल भी एमिट आउट हो रहा हो, ऐसे पर्टिकुलर केसेस भी आप लोगों को देखने को मिल जाएँगे। खैर अभी आगे कंटिन्यू करते हैं। बात कुछ ऐसी है कि एक ही रूल दिमाग में तुम्हारे होना चाहिए और वो ये, लेफ्ट हैंड साइड में जो आपका पेरेंट है उसका atomic number equal to right hand side में जो डॉटर प्लस, ठीक है, जो उसका क्या कहते हैं पार्टिकल एमिट आउट हुआ है उनका एटॉमिक नंबर, मतलब atomic number of both side should be balance. Atomic number of what, atomic mass of what, आपका left and right side should be balance. ठीक है, ये कहानी होती है आप लोगों के एमिशन के नियम की। खैर यहीं से अभी आगे कंटिन्यू करते हैं। मान के चलो आपको क्वेश्चन में यहाँ पे दिया हुआ है कि आपके पास, अ, थोरियम है, थोरियम का 234 एटॉमिक मास दिया है, एटॉमिक नंबर उसका 90 दिया है। ठीक है, ये डिसइंटीग्रेट होकर लेड में कन्वर्ट हो रहा है पीबी, जिसका एटॉमिक नंबर 82 है और मास 206 है। अब वो बोल रहा है कि प्रोडक्ट में अल्फा पार्टिकल भी बन रहा है और प्रोडक्ट में बीटा पार्टिकल भी बन रहा है। अब आपको ये बताना है कि आखिर में ये जो अल्फा पार्टिकल एमिट आउट हो रहे हैं ये कितने क्वांटिटी के हैं और यहाँ पे जो बीटा पार्टिकल एमिट आउट हो रहे हैं ये कितनी क्वांटिटी के हैं। ये बेसिकली हम लोगों का क्वेश्चन है। तो सबसे पहले तो तुम रिएक्शन को लिख लो। देखो बैकग्राउंड में हो सकता है तुम्हें रॉबी के रोने की आवाज़ आए, वो रो रहा है, क्या कर सकते हैं। ठीक है, चू चू चू, है ना रॉबी, हेलो बोल दो चू चू करके।
अब नहीं बोलना है, खैर तो काइंडली इग्नोर दैट। तो अब इस इक्वेशन को हम लोग थोड़ा सा पहले अच्छे फॉर्म में लिख लेते हैं। जैसे 234 लिख दिया, थोरियम लिख दिया, यहाँ 90 लिख दिया, एरो देकर 206 पीबी और उसके बाद 82। अब देखो अल्फा पार्टिकल का सिंबल या फिर सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, ये मैंने ऑलरेडी आपको पुरानी क्लास में बताया है। तो अल्फा पार्टिकल किस तरीके से सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट करते हैं, 4 हीलियम और यहाँ पर 2। बीटा पार्टिकल को सिंबॉलिकली कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, इलेक्ट्रॉन, राइट, नीचे माइनस वन और यहाँ ज़ीरो। मुझे नहीं पता कि मेरे पास जो अल्फा पार्टिकल्स है वो कितने हैं, so let it be X, है ना, मुझे उनके सामने की स्टोइकियोमेट्री नहीं पता, लेट इट बी एक्स, और इनकी stoichiometry let it be Y, ऐसे वाई पार्टिकल्स होंगे। अब एक सिंपल सा कंसेप्ट है, लेफ्ट हैंड साइड में एटॉमिक मास क्या है वो मुझे बता दो बस, कि लेफ्ट हैंड साइड में मैडम देखिए एटॉमिक मास की वैल्यू इतनी है, बस इतना बता दो। तो लेफ्ट हैंड साइड में एटॉमिक मास की वैल्यू कितनी दी हुई है, 234, और राइट हैंड साइड में कितनी दी हुई है एटॉमिक मास की वैल्यू, टोटल तीन है, टोटल तीन चीज़ों की वजह से है, है ना, वो आपके टोटल तीन चीज़ों की वजह से, एक 206 प्लस एक आपका हीलियम, जो कि मुझे नहीं पता कितने हीलियम है, एक हीलियम का तो 4 होता है, खैर अब वहाँ पे क्योंकि एक्स हीलियम है तो एक्स हीलियम का बताइए कितना हो जाएगा, एक्स हीलियम का वहाँ पे हो जाएगा 4 टाइम्स ऑफ एक्स। इलेक्ट्रॉन पे तो कोई चार्ज होता नहीं है तो प्लस 0 टाइम्स ऑफ वाई। अगर मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करूँ, ठीक है ना, टू थर्टी फोर माइनस दो सौ छः तो कितना हो जाएगा, 30 में से 2 गया, दैट वुड बी अट्ठाईस, अट्ठाईस इक्वल टू फोर एक्स, और अगर मैं एक्स की वैल्यू यहाँ से सॉल्व करूँ दैट वुड बी 7। यानी कि देखो मुझे पता चल गया कि मेरे पास नंबर ऑफ अल्फा पार्टिकल्स इतने एमिट आउट हुए हैं उस पर्टिकुलर कन्वर्जन में। Now I have to discuss about what, about the beta particles. तो बीटा पार्टिकल्स के बारे में क्या कहना है, बीटा पार्टिकल्स के बारे में सिंपली ये कहना है कि नीचे में जो एटॉमिक नंबर है आप उसको भी इक्वेट कर लीजिए। तो एटॉमिक नंबर कितना है, 90 इज इक्वल्स टू यहाँ कितना हो गया 82 प्लस ये कितना हो गया 2 टाइम्स ऑफ एक्स, है ना, और वहाँ पे वो कितना माइनस 1 टाइम्स ऑफ वाई। अब एक्स की वैल्यू तो तुम जानते हो कितनी होती है, सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन और अगर मैं इसको ऐड कर दूंगी so that would be 96, तो 90 minus 96 equals to minus of Y. So यहाँ से वाई की रॉबे चुप हो जाओ।
ठीक है, तो यहाँ से y की वैल्यू आप लोगों के पास कितनी निकल के आ गई, सिक्स। यानी कि मुझे ये भी पता चल गया कि मेरे पास नंबर ऑफ मेरे बीटा पार्टिकल्स कितने एमिट आउट हो रहे हैं। अब देखो, सिर्फ वैल्यू चेंज करा करा के तुम्हें सवाल देना कहीं से कोई समझदारी नहीं है, है ना। तो इसीलिए मैं इस टाइप का एक ही सवाल ले रही हूँ, इसमें थोरियम की जगह कल कुछ और हो सकता है, anything that can be anything. और आपको ये बताना है कि वहाँ पर अल्फ़ा और बीटा पार्टिकल कितने रहे, या फिर कल को ऐसा भी हो सकता है अल्फ़ा बीटा पार्टिकल्स की क्वांटिटी आपको दे दे और आपसे ये पूछे कि वो जो प्रोडक्ट बना, वो जो डॉटर बना, उसका मास नंबर और उसका एटॉमिक नंबर क्या था। चलो खैर, उसके जैसा मैं एक सवाल तुम लोगों को दे देती हूँ। जैसे मान के चलिए मैंने आपसे ये कहा कि मेरे पास मेरा जो पेरेंट है दैट इज़ थोरियम, उसका मास नंबर दिया है 232 और उसका एटॉमिक नंबर दिया है 90। वो कन्वर्ट हो रहा है आपके डॉटर में, तो उस डॉटर का सिंबल दिया है कुछ, उसका मास नंबर कुछ दिया है और उसका एटॉमिक नंबर कुछ दिया है, मुझे नहीं पता क्या, वो मेरे को ढूंढना है। क्वेश्चन में उसने ये कहा कि सिक्स अल्फा पार्टिकल्स निकलेंगे, यानी कि six times of what, four helium आपका टू। और क्वेश्चन वाले ने ऐसा कहा कि वहाँ से चार आपके क्या निकलेंगे, बीटा पार्टिकल्स निकलेंगे, तो फोर यहाँ पे जीरो ई माइनस वन। अब आपको ये फाइंड करना है कि एम की वैल्यू और ए की वैल्यू वहाँ पे कितनी होगी। कैसे फाइंड करेंगे? जो आपने ऊपर कंसेप्ट लगाया है वही सेम कंसेप्ट हम नीचे लगा दो। बताओ क्या लगाओगे कंसेप्ट? मास नंबर को इक्वेट करो, two thirty two is equals to capital M, है ना। अच्छा, अब इसमें कई लोगों का डाउट ये भी हो सकता है कि मैम वो जो डॉटर एक्स बन रहा है हो सकता है टू टाइम्स बने, वो थ्री टाइम्स बने। तो देखो अनलेस एंड अनटिल क्वेश्चन में ऐसा लिखा ना हो, जो कि जनरली नहीं लिखा रहेगा क्योंकि हम यहाँ पे स्टोइकियोमेट्री बैलेंस आउट नहीं करते हैं, है ना, तो आपको वहाँ पे वन ही लेना है उसको हमेशा। एम प्लस ए कितना हो जाएगा, सिक्स इंटू फोर, क्योंकि एक अल्फा का छः होता है, सॉरी चार होता है, तो छः अल्फा का सिक्स इंटू फोर, ये हो जाएगा four into zero. So six four ज़ा twenty four, two thirty two में से आपने ट्वेंटी फोर माइनस किया, so mass number will come out to be दो सौ आठ। ये जो भी आपकी डॉटर पैदा हुई उसका मास नंबर दो सौ आठ रहेगा। कमेंट अबाउट एटॉमिक नंबर, तो देखो आप क्या लिख सकते हो, आप यहाँ लिख सकते हो ninety is equals to A plus six two ज़ा ट्वेल्व और माइनस फोर। होप सो कि ये बेसिक मैथ्स बन रही हो तुमसे। तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ गई, 82, ये आ गई ए की वैल्यू। यानी कि जो डॉटर बन रही है उस डॉटर का सिंबल आप कैसे लिखोगे, 82 और ये 208। कल को हो सकता है पेपर में कुछ इस तरीके का सवाल आ जाए कि आप आइडेंटिफाई करिए कि which of the following daughter बनी, तो ऐसे केस में आपको एटॉमिक नंबर याद होने चाहिए, है ना। आपको एटॉमिक नंबर याद होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि 82 हमारा किसका एटॉमिक नंबर है। अगर आपको ये पता होगा कि वो किसका एटॉमिक नंबर है, then you can easily calculate the thing. ठीक है, चलो एक और कहानी करते हैं। जैसे कि मान के चलो क्वेश्चन में आपको ये दिया है 9 टाइम्स ऑफ बेरिलियम, यहाँ पे 4 प्लस यहाँ पे एक्स है, ये कन्वर्ट हो रहा है 8 टाइम्स ऑफ बेरिलियम 4 प्लस वाई में, है ना। अच्छा, अब यहाँ पे वो पूछ रहा है कि एक्स कॉमा वाई क्या हो सकते हैं, ये उसका क्वेश्चन है। ऑप्शन आपको दिया है gamma comma N, B option यहाँ पे दिया है P comma deuterium, C option यहाँ पे दिया है एन कॉमा कैपिटल डी और डी ऑप्शन दिया है गामा कॉमा पी। गामा का मतलब तुम जानते हो, है ना, एन का मतलब भी तुम खैर जानते हो। ये जे डबल ई एडवांस 2013 का सवाल है। तो सबसे पहली चीज़ तो आप ये देखकर आइडेंटिफाई करो कि यहाँ बन क्या रहा है। बेरिलियम था और बन भी बेरिलियम ही रहा है, इसका मतलब आपने जो चीज़ प्रोड्यूस की दैट आर आइसोटोप्स, वो क्या बने आइसोटोप्स। हमने जो बातचीत की थी, कौन सी वाली बातचीत की थी, अ, जब हम लोग इस बारे में बात करते थे कि बीटा एमिशन हो रहा है, है ना, तो बीटा एमिशन में क्या आइसोटोप्स बनते थे? नो, बीटा एमिशन में आइसोटोप्स तो नहीं बनते थे। खैर ये अच्छी बात है कि हमें इतना पता है। तो आइसोटोप्स किस एमिशन में बनते हैं, एक आप इस तरीके से सोच सकते हो, है ना, कि किस एमिशन में हम लोगों का वो क्रिएट हो रहा है। बट मैं हमेशा सजेस्ट करूँगी इस टाइप के क्वेश्चन में आप हमेशा ऑप्शन के अकॉर्डिंग चेक करिए कि किस ऑप्शन की वैल्यू को रखने से आपका जो ऑप्शन है लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड वो दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, मैच करें। आप वहाँ पे ऑप्शन रख कर देखिए, आप जब ऑप्शन को रख कर देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि क्या इंफॉर्मेशन है। जैसे अगर मैं कैपिटल ए मतलब स्मॉल ए वाले ऑप्शन को रख के देखती हूँ, तो स्मॉल ए वाले ऑप्शन को अगर आप देखो, एक्स की जगह गामा और वाई की जगह एन, एन मतलब न्यूट्रॉन्स, है ना, एन मतलब न्यूट्रॉन्स। तो गामा एक्स मतलब किस चीज़ को ये बता रहा है, ये एक्स इंडिकेट कर रहा है कि क्या चीज़ एमिट आउट हुई या क्या आपने उसमें रेडिएशन दिया। तो हम लोग अच्छे से जानते हैं कि जो आप लोगों के गामा पार्टिकल्स होते हैं, अगर मैं ऑप्शन नंबर ए के अकॉर्डिंग जाऊं, ऑप्शन नंबर ए के अकॉर्डिंग जाऊं, तो यहाँ पे 4 लिख दिया। अब आप एक बार एक्स की वैल्यू गामा रखो, तो गामा तो देखो चार्जलेस और मासलेस स्पीशीज है बेचारी, तो ज़ीरो, गामा ज़ीरो। अच्छा, एरो के बाद 8 बेरिलियम 4, वाई आप रखो, अभी गामा के साथ किसका कॉम्बिनेशन दे रहा है, न्यूट्रॉन का कॉम्बिनेशन दे रहा है।
तो यहाँ पे न्यूट्रॉन का मास कितना रखोगे? वन, और न्यूट्रॉन की चार्ज की वैल्यू कितनी रखोगे? ज़ीरो। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? वन एन ज़ीरो। अब आप देखो इधर टोटल कितना है? नाइन प्लस ज़ीरो नाइन, इधर भी टोटल कितना है? नाइन, इधर टोटल कितना है? फोर प्लस ज़ीरो, इधर भी टोटल कितना है? फोर, यानी कि करेक्ट आंसर रहेगा ए। ठीक है, वैसे ही आप अदर ऑप्शंस को भी चेक करो। ठीक है, अच्छा जहाँ पे मैं बता देती हूँ पी का मतलब होगा आप लोगों का व्हाट, पी फॉर पैरट नहीं, ठीक है, पी का मतलब यहाँ पे रहेगा आपका वन पी टू। अब सोचो पी क्या है पहले तो, और डी का मतलब क्या होगा? ड्यूटेरियम। तो ड्यूटेरियम के बारे में तो हम जानते ही हैं, चार्ज वन रहेगा और मास की अगर बातचीत करें तो मास इसका कितना रहेगा? दो, क्योंकि ड्यूटेरियम के पास आ जाता है ना न्यूट्रॉन, बेचारे हाइड्रोजन के पास न्यूट्रॉन नहीं होता, बट ड्यूटेरियम ट्रीटियम इन दोनों के पास आ जाता है। अच्छा चलो बढ़िया है। आ, वैसे ही अब तो बाकी खैर पता है, बाकी चेक करो, मैं जानती हूँ बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, ये आपको मिल जाएगा। तो ये इस तरीके के छोटे मोटे प्यारे प्यारे सवाल तुम लोगों के सामने लाइफ में न्यूक्लियर केमिस्ट्री में देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, अच्छा अब उसके अलावा एक सवाल और है, ये सवाल पूछा गया है जे डबल ई मेंस 2012 का है। ठीक है, तो चलो देखते हैं। एक आपको 63 कॉपर 29 ऐसा लिख कर दिया गया है, प्लस वन एच वन ऐसा लिख कर दिया है। ये कन्वर्ट हो रहा है six times of one N zero में, मतलब छः न्यूट्रॉन्स एग्जेक्ट हो रहे हैं, प्लस अल्फा पार्टिकल निकल रहा है, प्लस आपके वन एच वन हाइड्रोजन के पार्टिकल्स निकल रहे हैं, प्लस आपका डॉटर प्रोड्यूस हो रही है। ठीक है, बराबर। अच्छा चलो डन हो गया। अब यहाँ पे ये पूछा है कि इस एक्स का आप ग्रुप नंबर बताइए, इस एक्स का ग्रुप नंबर क्या होगा। तो दो तरीके हैं, एक इंसान इस एक्स का एटॉमिक नंबर या फिर इसका जो मास नंबर होता है वो निकाल ले। खैर अपन निकाल लेते हैं। तो अगर मैं ये वाला काम करूँगी तो उसके अकॉर्डिंग मुझे चीज़ों को इक्वेट करना पड़ेगा। पहले एटॉमिक मास को इक्वेट करते हैं, तो 63 प्लस वन लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में कितना हो जाएगा? सिक्स प्लस एक ही अल्फा है और एक अल्फा पे कितना होता है? चार, प्लस एक हाइड्रोजन पे एक और दो हैं तो प्लस दो। एक्स पे कितना है? मान लेते हैं वहाँ पे उसका एक्स का मास नंबर है एम, कैपिटल एम। अब इस कैपिटल एम की अगर मैं वैल्यू निकालूं तो ये चीज़ कितनी हो जाएगी? सिक्सटी फोर माइनस बारह equal to capital M. Capital M is equals to बोलो कितना आ जाएगा? फोर में से टू गया यानी कि टू, सिक्स में से वन गया यानी कि फिफ्टी टू। ये कैपिटल एम है जिसके बारे में पूछा भी नहीं है बट स्टिल मैंने निकाल लिया।
सेम यही कैलकुलेशन आप थोड़ा एटॉमिक नंबर के साथ भी करिए, तो कितना हो जाना है, twenty nine plus one is equals to six zero ज़ा जीरो पहले वाले के साथ। अल्फा के ऊपर चार्ज कितना होता है, चार्ज यानी कि एटॉमिक नंबर आपका टू है ना, प्लस यहाँ कितना हो जाएगा टू, और इसका लेट से कितना हो गया एटॉमिक नंबर यानी कि एन, तो थर्टी, थर्टी में से आपका फोर गया, that would be twenty six, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेंटी सिक्स है ना। मतलब जो भी डॉटर बनी उस डॉटर का एटॉमिक नंबर जो है वो कितना है छब्बीस। देखो छब्बीस एक इतना स्वीट एटॉमिक नंबर है जिसके लिए आपको कोई ज़्यादा दिमाग लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। कैल्शियम का बीस होता है, है ना। वेनेडियम की अगर मैं बात करूं, मतलब स्कैंडियम, टिटानियम, वेनेडियम, क्रोमियम, है ना, मैंगनीज, आयरन, तो तुम्हें अच्छे से पता है कि 26 एटॉमिक नंबर यानी कि वो जो डॉटर बनी है वो डॉटर कौन है आप लोगों का, आयरन है। अब अगर आयरन के ग्रुप नंबर की बात की जाए तो देखो थोड़ा सा पीरियोडिक टेबल दिमाग में इमेजिन करो, स्टार्टिंग के दो ग्रुप जो होते हैं, ग्रुप नंबर वन और ग्रुप नंबर टू, ये तो एस ब्लॉक में चले जाते हैं और यहाँ पे कहीं कैल्शियम होता है। फिर डी ब्लॉक के डब्बे आते हैं, पहला डब्बा, दूसरा डब्बा, तीसरा डब्बा, चौथा डब्बा, पांचवा डब्बा, छठवां डब्बा, यहाँ कहीं आपका आयरन है। तो अगर मैं ग्रुप नंबर बोलूँगी तो प्लीज़ ग्रुप नंबर में छः मत बक देना, किसका ग्रुप नंबर छः होगा ऐसा मत कह देना। ग्रुप नंबर में जो स्टार्टिंग के दो लोग हैं एस ब्लॉक, उनको भी तो देखा जाएगा, यानी कि इसका ग्रुप नंबर यहाँ से के यहाँ तक छः, यहाँ से दो, सो टोटल इसका ग्रुप नंबर बोलिए कितना है आठ। तो ये कौन से ग्रुप को बिलोंग करता है, ग्रुप नंबर एट को बिलोंग करता है। ठीक है, ये किसको बिलोंग करता है, ग्रुप नंबर एट को बिलोंग करता है। अब कैसा है, आयरन बहुत ही प्यारा सा पर्टिकुलर एलिमेंट है, तो उसके बारे में इस तरीके से सोचने में कुछ नहीं गया। बट अगर मान लेते कल को ऐसा आ जाता मॉलबेडनम टाइप, प्लेटिनम, पैलेडियम, है ना, रेनियम, इस, इस टाइप के कुछ आ जाते हैं, मान के चलते हैं, जिनकी इमेजिनेशन नहीं है हमारे दिमाग में, हमको नहीं पता कि ये छ-, छ-, छठवें नंबर पे आते कि पांचवें नंबर पे आते, किसके नीचे आते, किसके ऊपर आते, किसी को नहीं पता है। तो वो इंसान इस क्वेश्चन को कैसे करेगा फिर बताओ। तो सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले आप ये देखो कि जो आपका पेरेंट था उस पेरेंट का एटॉमिक नंबर क्या था, उस पेरेंट का एटॉमिक नंबर था ट्वेंटी नाइन, और जो डॉटर बनी उसका एटॉमिक नंबर कितना है छब्बीस, बराबर। अच्छा, तो यानी कि जब हम लोग पेरेंट थे तब एटॉमिक नंबर यानी कि आपके Z की वैल्यू थी कितनी बताओ, ट्वेंटी नाइन, और जब डॉटर बन गया तब उसकी हो गई छब्बीस, यानी कि Z की वैल्यू में तीन का डिक्रीज हुआ। तो पेरेंट का जो भी ग्रुप नंबर होगा, मान लेते हैं पेरेंट का ग्रुप नंबर है X, तो डॉटर का उससे तीन कम होगा, यानी कि x माइनस तीन। अब क्वेश्चन में यहाँ पे साफ साफ लिखा है कॉपर, है ना? यहाँ पे साफ साफ लिखा है कॉपर, और मान लेते कॉपर का तुम्हें पता भी है, इसलिए तुम उसमें से तीन माइनस कर दो, तुम्हें अपने आप पता चल जाएगा। मान लेते कॉपर की जगह किसी खतरनाक एलिमेंट का नाम होता तो तुम्हें पीरियोडिसिटी में I think group number, period, block identify करना सीखा है, तुम उस कंसेप्ट का इस्तेमाल कर लो, है ना। या फिर तुम ये भी कर सकते हो, क्वेश्चन में कुछ हिंट दे दी जाए कि जो पेरेंट है वो इस पर्टिकुलर ग्रुप में बिलोंग करता है, सिर्फ ये चेक करने के लिए कि आपको कितना आता है ग्रुप डिस्प्लेसमेंट लॉ के बारे में। तो मूव करते हैं नेक्स्ट सवाल में। आ, ये वाला काम मैं तुम्हारे लिए दे रही हूँ, ये जे डबल ई दो हज़ार नौ में आया हुआ है सवाल। 238 यूरेनियम 92 कन्वर्ट हो रहा है 214 लेड में 82। यहाँ पे अल्फा और बीटा पार्टिकल्स कितने एमिट आउट हुए ये आपको बताना है, ठीक है। मैं यहाँ पे आंसर तुम्हारे साथ शेयर कर देती हूँ। इसका आंसर है, अच्छा इसमें क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है टोटल, इन दोनों का टोटल, ठीक है। तो मेरे पास टोटल का आंसर है, इसका आंसर है एट। ये इंटीजर टाइप क्वेश्चन होगा मे बी, क्योंकि अगर टोटल वगैरह पूछा जा रहा है और ऑप्शन भी नहीं दिया है तो फिर ये इंटीजर टाइप क्वेश्चन रहा होगा। अच्छा चलो आगे बढ़ते हैं और देखो क्या क्या चीज़ें हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन एक और है, 235 यूरेनियम 92 बोल रहा है इसका न्यूक्लियर फिजन हुआ। फिजन मतलब टूटा, टूट कर उसने कुछ दूसरे छोटे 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 पार्टिकल्स लेट से उसने बना लिए। खैर अच्छी बात है, बना लो। तो जो न्यूक्लियर फिजन हुआ उसमें उसने बनाया 142 xenon with atomic number of 54 और साथ में बनाया strontium with atomic number of 38। अब बोल रहा है कि बताइए यहाँ पे नंबर ऑफ एन कितने एमिट आउट हुए होंगे। मुझे नहीं पता कितने हुए होंगे, पहले तो रिएक्शन को प्रॉपर तरीके से लिख लेती हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे आ गया आपका 142 जेनॉन, यहाँ पे 54 प्लस यहाँ पे 90 स्ट्रॉन्शियम 38 प्लस कितने एमिट आउट हुए होंगे, मुझे क्या पता कितने हुए होंगे। लेट वहाँ पे मान के चलते हैं एक्स एमिट आउट हुए। अब क्वेश्चन में इतना तो स्पेसिफाई कर दिया है ना कि न्यूट्रॉन्स एमिट आउट हो रहा है, ठीक है, इतना तो पता चल चुका है। तो न्यूट्रॉन एमिट आउट हो रहा है मतलब एन लिख दो। अब न्यूट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, जीरो, तो हम तो नीचे चार्ज लिखते हैं, राइट। अच्छा, उस पे मास वही प्रोटॉन के बराबर यानी कि वन। अब लगा लो वही बैलेंसिंग का लॉ, कितना हो जाएगा, नीचे लगाओ, नीचे की तरफ लगाओ, ऊपर की तरफ लगाओ, जहां लगाना लगाओ। Two thirty five equal to one forty two plus ninety. एक न्यूट्रॉन अगर होता तो मास हम वन लेते हैं यहाँ पे, क्योंकि आपके पास दो न्यूट्रॉन्स हैं, है ना, यहाँ पे दो न्यूट्रॉन्स होते तो दो लेते, एक्स न्यूट्रॉन्स हैं तो यहाँ पे एक्स टाइम्स लेंगे। बस आप सॉल्व कर लो, 142 और 90 कितना हो जाएगा, 235 माइनस एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे और दस दो सौ, टू थर्टी टू। ये टू थर्टी टू माइनस कर दिया इक्वल टू एक्स, यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, तीन। यानी कि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने एमिट आउट हो रहे हैं, तीन नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स यहाँ से एमिट आउट हो रहे हैं।
ठीक है, तीन न्यूट्रॉन्स यहाँ से एमिट आउट हो रहे हैं। ये तुम्हारा सवाल था। एक बार चेक कर लें दो, <laughs> कहीं कोई कैलकुलेशन एरर तो नहीं हो गई है। वन फोर्टी टू और उसके बाद नाइन्टी, तो एक सौ नब्बे और दस, दो सौ, दो सौ और तीस बाकी है क्योंकि अभी भी है ना, तो तीस टू थर्टी टू, खैर ठीक है तो दिख रहा है। मैं अगर मैं भी कहीं कैलकुलेशन एरर हुई हो तो उसको खैर ठीक कर लेना, ठीक है। तो ये सवाल आया है जे डबल ई दो हज़ार किसमें, आपके किसमें, दस में। ये सवाल कितने number of neutrons emit out हुए, हम जवाब दे देंगे इतने नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हम लोगों के एमिट आउट हुए हैं। परंतु एक गड़बड़ है यहाँ पर, क्या अगर ये पर्टिकुलर रिएक्शन ऐसी दी थी, ओके, तो ये सवाल सही है, कोई डाउट नहीं, बट क्वेश्चन इंटीजर टाइप था। क्वेश्चन में ये था कि जब आप यूरेनियम का न्यूक्लियर फ्यूजन कराते हो, ठीक है, जब ये क्या करता है, अंडरगोज न्यूक्लियर फ्यूजन। अब अगर ये वर्ड देख गया है कि ये न्यूक्लियर फ्यूजन कर रहा है, इसका मतलब आपने खुद यूरेनियम के न्यूक्लियस को न्यूट्रॉन से बोम्बार्ड किया है, यानी कि राइट, लेफ्ट हैंड साइड में भी न्यूट्रॉन का पार्टिकल है, और अगर लेफ्ट हैंड साइड में न्यूट्रॉन का पार्टिकल है तो यहाँ पे भी तो वन होगा। एक न्यूट्रॉन का पार्टिकल कितने हैं वो मत सोचना उसने, क्योंकि एमिट आउट के बारे में पूछा है इसीलिए एक है। तो अगर इसके अकॉर्डिंग अगर मैं जाऊं तो इसके अकॉर्डिंग फिर ये आंसर कितना आ जाएगा, फोर। तो क्वेश्चन में ये लिखा था कि न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा है, कंट्रोल्ड है ना, कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन, तो कितना वो एमिट आउट होता है आप बताइए, ठीक है, तो कितना होता है ये आपको बताना है, ठीक है, डन। अच्छा, वेरी गुड। अब यही सवाल है, इसी सवालों से घुमा फिरा के वो कैसे भी चीज़ें तुमसे खैर पूछ लेगा, इस पे ज़्यादा हम समय नहीं बर्बाद करते हैं, बस यही सारी चीज़ें रहेंगी उसकी और कुछ भी नहीं। तो इस चीज़ को फ़िलहाल यहाँ पर रोकते हैं, ठीक है। कल इसके आगे हम लोग मैजिक नंबर्स क्या होते हैं आपके वो पढ़ेंगे, या फिर मैजिक नंबर्स के अलावा एक ऑड थ्योरी भी होती है वो पढ़ेंगे। मतलब बेसिकली उन थ्योरीज के बारे में पढ़ेंगे जिनसे न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी के बारे में हमको पता चलता है कि न्यूक्लियस इन इन रीजंस की वजह से स्टेबल हो सकता है, नहीं हो सकता है, वगैरह वगैरह, उनके बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद खैर वैसे तो अभी ये चीज़ ज़्यादा बाकी है नहीं, इजी था जितना था अपन करते जा रहे हैं उसको। कुछ सीरीज़ के बारे में बात करनी है और दो चार थेरी थेरी चीज़ें बतानी है, यही फ्यूजन फ्यूजन के बीच का डिफरेंस एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो हम कल की क्लास में देखेंगे। फिलहाल इस चीज़ को यहाँ पर रोकते हैं।